पहाड़ों पर रहकर सांसारिक जीवों में नवचेतना का निर्माण करने वाली स्कंद माता नवरात्रि में पांचवें दिन स्कंद माता के रूप की पूजा अर्चना होती है। कहते हैं कि इनकी कृपा से मूढ़ भी ज्ञानी हो जाता है। स्कंद कुमार कार्तिकेय की माता के कारण इन्हें स्कंद माता नाम से अभिहित किया गया है। इनके विग्रह में भगवान स्कंद बाल स्वरूप इनकी गोद में विराजित हैं। देवी की चार भुजाएं हैं और ये दाई तरफ की ऊपर वाली भुजा से स्कंद को गोद में पकड़े हुए हैं। नीचे वाली भुजा में कमल का पुष्प है और बाई तरफ ऊपर वाली भुजा में वरद मुद्रा में है। नीचे वाली भुजा में कमल पुष्प है और इनका वर्ण एकदम शुभ्र है। ये कमल के आसन पर विराजमान रहती हैं और इसलिए इन्हें पद्मासना भी कहा जाता है। सिंह इनका वाहन है और इनकी उपासना से भक्त की सारी इच्छाएं पूरी हो जाती हैं। भक्त को मोक्ष मिलता है। मन को एकाग्र रखकर और पवित्र रहकर इस देवी की आराधना करने वाले साधक या भक्त को भवसागर पार करने में कभी कठिनाई नहीं आती। नमस्कार, मैं हूं करिश्मा। नवरात्रि यानी कि शक्ति की आराधना का पर्व नौ दिन तक चलने वाली दुर्गा पूजा की शुरुआत हो चुकी है, जिसमें नौ दिन तक मां के अलग-अलग रूपों की आराधना की जाएगी। मां धन, संपन्नता, ऐश्वर्य, सुख, शांति और मनोवांछित वर देने वाली है। भक्ति भावों के साथ की गई आराधना से मां प्रसन्न हो जाती है और अगर विधि विधान से आराधना की जाए तो पूजा का विशेष फल मिलता है। नवदुर्गा पर्व के पांचवें दिन की शुरुआत होती है मां स्कंद माता की आराधना से। माता के इस रूप की आखिर कैसे पूजा की जाए, हम इस साल भर, ताकि सुख, समृद्धि और शांति मिले। विधि और महत्व को समझाने के लिए हमारे साथ जुड़ चुकी हैं एस्ट्रोलॉजिस्ट डॉक्टर कविता मेहता। मैम, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
डॉक्टर कविता जी, आपसे जानना चाहूंगी मां स्कंद माता के स्वरूप के बारे में और इनकी महिमा के बारे में। इस रिपोर्ट के जरिए तो हमने देखा कि कितना सौम्य और कितनी पवित्र है माँ, लेकिन इनके स्वरूप का अगर वर्णन किया जाए तो उसके बारे में बताएं और इनकी महिमा के बारे में बताएं।
मां स्कंद माता माँ दुर्गा का बेहद ममतामयी करुणामयी स्वरूप है और संसार में जितने भी नवा नव आगंतुक जीव हैं वो माँ के वजूद के कारण ही संसार में प्रविष्ट होते हैं। उनका पालन पोषण किस तरह से हो होता है ये माता की कृपा पर निर्भर करता है। तो माँ जो है समस्त संसार में, जैसे कि आपने भी कहा कि नवजीवन का संचार करती है। इसके अतिरिक्त जो माँ है माँ का विग्रह बहुत ही पवित्र है, माँ का स्वरूप बेहद ही पवित्र है, जो बुद्धि बढ़ाने वाला है, आत्मा में आत्मा की चैतन्यता का कारक है और मोक्ष की ओर ले जाता है।
जी।
यानी बुद्धि, ज्ञान और मोक्ष, इन तीनों का बेहद निकटस्थ संबंध है। जैसे अगर हम बात करें कि अगर हम माँ की आराधना करते हैं तो उससे बुद्धि बल बढ़ता है, बुद्धि बल से ज्ञान बढ़ता है और ज्ञान से मोक्ष की प्राप्ति होती है। बगैर ज्ञान के मोक्ष की प्राप्ति नहीं होती। तो माँ की आराधना खास तौर से उन लोगों के लिए विशेष महत्वपूर्ण है जो कि बुद्धि से संबंधित कार्य करते हैं, विद्या अध्ययन कर रहे हैं, उनके लिए माँ का विशेष आराधना का महत्व है।
जी।
इसके अतिरिक्त माँ जो है हमारे शरीर में विशुद्ध चक्र की जागृति करती है। शरीर में जो है पांचवा चक्र विशुद्ध चक्र है, जिसका स्थान जो है हृदय और कंठ के मध्य में है, कंठ के मूल में इसका स्थान है।
हम्म।
और इस चक्र की जागृति से मोक्ष मार्ग के द्वार खुलते हैं। यानी यहीं से, यही एक ऐसा चक्र है जहाँ से मोक्ष मार्ग के द्वार खुलते हैं साधक के। तो इस चक्र की जागृति जो है इहलोक को छोड़ परलोक की सिद्धि के लिए है, परलोक की प्राप्ति के लिए है।
हम्म।
तो ऐसा है माँ का स्वरूप। और इस चक्र के कारक ग्रह गुरु हैं, जो ज्ञान के देवता हैं। इस चक्र से चेहरा, खासतौर से मुख, कंठ और नेत्र इत्यादि अंग नियंत्रित होते हैं। तो जिन लोगों को इन अंगों से संबंधित समस्या है वो आज विशेष तौर से मां स्कंद माता की आराधना करें, बहुत लाभ होगा।
जी, यानी कि बुद्धि, बल और मोक्ष, जैसा कि आपने बताया, सीधा संबंध है इसका माँ की महिमा से और माँ की आराधना जो करता है उसको इसकी प्राप्ति होती है। आगे बढ़ते हैं, आज के दिन माता की आखिर कैसे पूजन की जाए ताकि माता खुश रहें और अपनी कृपा बरसाएं।
जी। आ, माता का विग्रह जो है एक चौकी पर स्थापित करें। माँ को सर्वप्रथम जो है गंगा जल से उनका जो है चरण धुलवाएं। तत्पश्चात पंचामृत से उनको स्नान करवाएं। माँ को खास तौर पर जो है श्वेत वस्त्र बेहद पसंद है, श्वेत रंग बेहद पसंद है, तो हल्के पीले, हल्के पीला रंग भी बेहद पसंद है, तो हल्का पीला और श्वेत रंग के वस्त्र, फल फुलादि उन्हें अर्पित करें। आज के दिन जो खास महत्व है वो है आ, माता का विशेष आज भोग पसंद है, नैवेद्य माँ का विशेष पदार्थों से लगाया जाता है, जो बाजरा से निर्मित वस्तुओं से, मीठे खाद्य पदार्थों से माँ को भोग लगाएं। केसर युक्त खीर माँ को अर्पित करें और साथ में केले माँ को अर्पित करें।
हम्म।
तो ख़ास तौर से आज जो नैवेद्य का है, विशेष नैवेद्य का महत्व है, तो उसे अर्पित किया जाना चाहिए। साथ ही दुर्गा सप्तशती और देवी भागवत का पाठ जो निरंतर हम नौ दिन ही करते हैं, आज नियमित रूप से करें।
बिल्कुल, तो ये सब अगर हम उपाय करते हैं तो माता रानी अवश्य खुश होंगे। डॉक्टर कविता आगे ये बताएं कि माता स्कंद माता कार्तिकेय भगवान की माता भी कही जाती हैं, लेकिन इसके पीछे आखिर क्या कथा है, इसके बारे में बताएं।
हम्म। कार्तिकेय जी के जन्म की कथा जो है बड़ी विलक्षण है, क्योंकि वो विलक्षण प्रतिभा के धनी थे। एक व्यक्ति जिसके अंदर छह लोगों की शक्ति, बुद्धि बल समाये थे, ऐसे थे भगवान कार्तिकेय। और उनकी जन्म की कथा भी बड़ी विस्तारित है, लेकिन सूक्ष्म में मैं आपको थोड़ा बताना चाहूँगी कि तारकासुर नामक एक दैत्य थे। जब माता सती जो है का शरीर त्याग हुआ तो भगवान शिव जो है वो कठोर साधना में लीन हो गए और उन्होंने उनका जो अंश था उसे कोई और स्त्री धारण नहीं कर सकती थी, तो उन्होंने वो अंश अग्निदेव को समर्पित कर दिया था। ऐसे में तारकासुर ने ब्रह्मा जी को प्रसन्न करके वरदान प्राप्त कर लिया कि अगर उनका उसका वध होगा तो शिव के पुत्र से होगा, क्योंकि वो जानता था कि शिव के कभी पुत्र हो ही नहीं सकते हैं। तो तारकासुर के जब अन्याय से देवता त्रस्त हुए तब जो है अग्निदेव ने जो उस अब तक उस अंश को धारण किए हुए थे, लेकिन वो उनके लिए असहनीय हो रहा था, तो उन्होंने वो अंश माता गंगा को समर्पित कर दिया। लेकिन गंगा जी की तेज लहरों से वो अंश छह भागों में विभक्त हो गया।
हम्म।
माता गंगा का जो जल है वो उबलने लगा, यानी उसकी शीतलता समाप्त होने लगी और माता गंगा ने जो है वो अंश जो है वन में स्थापित कर दिया। वहाँ कुछ छह कृतिकाएँ, कृतिका नक्षत्र जिनसे जिनके नाम पर हैं, वो वहाँ विचरण कर रही थी। उन्होंने जब उस अंश को देखा तो उन्होंने उसे अपने गर्भ में स्थान दिया, लेकिन वो भी अधिक समय तक उस अंश को धारण नहीं कर पाई। लगभग साढ़े तीन माह उन्होंने उस अंश को धारण किया। तत्पश्चात उन्होंने उस अंश का स्वयं त्याग कर दिया, क्योंकि वो उसके तेज को वहन नहीं कर पा रही थी।
जी। जी।
तो इस तरह से एक अर्धविकसित शिशु, छह अर्धविकसित शिशु जो है उनकी उत्पत्ति हुई। जब माता पार्वती को इस बात का भान हुआ कि उनका पुत्र, शिव जी का पुत्र और उनका स्वयं का पुत्र जो है इस तरह से है, तो उनके मन में अत्यधिक करुणा और स्नेह पैदा हुआ और उन्होंने जो है उन छह पुत्रों को कमल पत्र में लपेट कर अपनी तांत्रिकीय शक्तियों से एक स्वरूप दे दिया।
हम्म। हम्म।
इस तरह से छह मुख वाले भगवान कार्तिकेय की उत्पत्ति हुई। इनका एक नाम स्कंद भी है, जैसे कि आपने बताया। और स्कंद जो है, स्कंद का अर्थ ही तना होता है, आ, मोटा तना होता है। स्कंद का अर्थ सेनापति होता है, वीर पुत्र होता है, बुद्धिशाली पुत्र होता है। इस तरह से कार्तिकेय जी के जन्म की कथा है।
जी। जी, चलिए, तो भगवान कार्तिकेय की माता हैं और माता स्कंद माता, और उसके पीछे की कथा तो हमने जानी। अब ये बताएं कि आपने तो कहा कि कुछ उपाय ऐसे हैं और माता को क्या कुछ विशेष भोग लगाया जाए, क्या कुछ अर्पित किया जाए ताकि माता रानी खुश रहें, लेकिन कुछ ऐसे खास उपाय जो सभी कर सकते हैं ताकि माता रानी का विशेष आशीर्वाद सभी को प्राप्त हो।
जी, स्कंद माता की आराधना से बलवीर्य वृद्धि होती है, साथ ही तेज बढ़ता है, जो वास्तविक तेज है, जो ज्ञान से उत्पन्न होता है, ऐसा तेजोमय स्वरूप प्राप्त होता है। तो आज के दिन कुछ विशेष उपाय करें कि सर्वप्रथम तो स्कंद माता कवच का पाठ करें और आज के दिन धनुष बाण अर्पित करें। वो लोग जिनको पद प्राप्ति की कामना है, जो अपने व्यक्तित्व को तेजोमय करना चाहते हैं, जो अपनी बल वृद्धि करना चाहते हैं, वो ही माता का उपाय करें। माँ को जो है पान के पत्ते पर केसर रखकर आज के दिन अर्पित करें, मनोकामना पूर्ण होगी। इसको अर्पित करते करने के बाद दुर्गा सप्तशती, दुर्गा सहस, दुर्गा नामावली और दुर्गा स्तोत्र का पाठ करें। आज के दिन जो है केसर दान करने का विशेष महत्व है, तो माँ को केसर अर्पित करें और पूजन की समाप्ति के पश्चात केसर को ब्राह्मण को दान दें। साथ ही केले का पौधा आज के दिन लेकर आएं और उसे अपने घर में स्थापित स्थापित करें और देवी का स्वरूप मानकर उसकी सेवा करें।
हम्म
इसके साथ जो पीले हकीक की माला से 108 बार माँ के बीज मंत्रों का जाप करें तो आपको सर्व मनोकामनाओं की प्राप्ति होगी।
जी, तो ये कुछ विशेष उपाय हैं और अगर हमारे दर्शक करते हैं तो माता रानी की कृपा जरूर बरसेगी। आगे हम बढ़ते हैं। माता स्कंद माता जननी है और माँ का ममतामयी स्वरूप है। जिन स्त्रियों को माँ बनने का सौभाग्य प्राप्त न हुआ हो वो किस प्रकार से आखिर संतान प्राप्ति के लिए माँ को प्रसन्न करें और ज्योतिष के अनुसार संतानहीनता आखिर कब आती है, इसके बारे में जरूर बताएं।
जी, आ, माता स्कंद माता की आराधना से संतानहीन दंपतियों को विशेष मनोकामना की प्राप्ति होती है। आज के दिन माँ की मन से आराधना करें। सर्वप्रथम तो एक छोटा सा उपाय बताना चाहूँगी कि बरगद के पत्ते को लाकर उसे गंगा जल से शुद्ध करें, उस पर कुमकुम से स्वस्तिक बनाएं, उस पर थोड़ा चावल और सुपारी रखें और माँ के मंत्रों के जाप के साथ माँ को अर्पित करें। आपकी सूनी गोद अवश्य हरी होगी।
जी।
इसके बाद माँ को आप आज के दिन जो है माँ को गुड़हल के फूल बेहद पसंद हैं। आप जो है गुड़हल के फूल माँ को अर्पित करें और उन्हें पूरे माह के लिए स्टोर कर लें और प्रतिदिन 2-3 पत्तियाँ माँ के भोग के रूप में ग्रहण करें। इससे सौभाग्य और संतान दोनों की प्राप्ति होती है।
हम्म।
जो बाजरा और गेहूं के आटे को की पिंडी बना लें और उसमें गली हुई चने की दाल रखकर माँ को पूजन के समय अर्पित करें। तत्पूजन के पश्चात उसे गाय को खिलाएं। आपकी संतान से संबंधित मनोकामना अवश्य पूर्ण होगी।
ठीक है। डॉक्टर कविता, एक मेरा सवाल है, इस आगे हम बढ़े लेकिन एक मेरा सवाल है, मेरी जिज्ञासा है आपसे जानने की कि आ, उपायों के बारे में हमने बात की, ये कहा जाता है कि संसार में आए हैं तो अपने कर्म तो काटने ही पड़ेंगे और कर्मों का फल तो मिलता ही है, लेकिन इन उपायों का आखिर क्या महत्व होता है? क्या ये उपाय करने से हमारे जो कर्म जिस जो हमने किए हैं, चाहे वो अच्छे हों चाहे बुरे, तो उसमें क्या इसका प्रभाव पड़ता है? क्या कर्मों में अगर हमने बुरे कर्म किए हों, अगर लेकिन ये उपाय भी हम करते रहें तो क्या इसका प्रभाव पड़ता है? ये थोड़ा मैं समझना चाहूंगी।
बिल्कुल, आप प्रारब्ध स्वरूप यदि अ, कुछ अ, बुरे फल आपको प्राप्त हो रहे हैं तो अ, ये भी बात समझने की है कि वर्तमान जन्म हमें मिला है और अगर हम समझकर प्रारब्ध नए अच्छे कर्म करते हैं, मन वचन कर्म, कर्म कई तरह से कार्य करता है, मनसा वाचा और कर्मणा तीनों प्रकार से कर्म की काउंटिंग होती है।
हम्म। हम्म।
तो यदि हम अच्छे कर्म करते हैं तो पूर्व की प्रारब्ध जो है वो कटती है, मनोवांछित फल की प्राप्ति होती है।
हम्म। जी बिल्कुल।
और यही ज्योतिष का मूल सिद्धांत भी है। जो आ, आ, कुंडली होती है हमारी, वो जन्मकालीन ग्रह स्थितियां होती हैं, वो उस जन्म तक के मतलब नव नए जीवन तक का लेखा जोखा होता है।
हम्म।
लेकिन आ, वर्तमान के कर्म, यदि हम जन्म कुंडली को समझ लें कि किस द्वार से परेशानी आनी है और हम वर्तमान के कर्मों में सुधार कर लें तो प्रारब्ध बदल जाती है।
जी।
इसीलिए ज्योतिष शास्त्र को ज्योतिष शास्त्र के सिद्धांत ब्रह्मा के सूत्र कहे गए हैं।
हम्म।
अकाट्य सिद्धांत होते हैं ये, लेकिन फिर भी इसे संभावनाओं का विज्ञान कहा जाता है, क्योंकि ये जो कर्म है वर्तमान के, ये प्रारब्ध को जो है काटते हैं।
जी। जी चलिए, ये ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात आपने कही और ये दर्शकों को जानना भी होगा, क्योंकि यहाँ पे हम ये देखते हैं कि लोगों का ये कहना रहता है कि जो होना है वो तो होके ही रहेगा, लेकिन ये समझने की ज़रूरत है कि अगर कुछ बुरी बुरी चीज़ें आपके साथ हो रही हैं, आप एक बुरे फेस से जा रहे हैं और अगर ये कुछ उपाय आप करते हैं ज्योतिष शास्त्रों के मुताबिक, तो उनका प्रभाव थोड़ा सा कम पड़ता है। आगे हम बढ़ते हैं। डॉक्टर कविता, आपसे जानना चाहूँगी माँ दुर्गा के ही रूप के बारे में। इनके एक हाथ में त्रिशूल भी विराजित है, इसके पीछे आखिर क्या अर्थ है त्रिशूल का? आखिर इसके आ, त्रिशूल के बारे में अगर हम बात करें तो क्या सांसारिक अर्थ रहता है?
जी, सांसारिक अर्थ अगर हम त्रिशूल का देखें तो त्रिशूल जो है वो ब्रह्मा, महेश और विष्णु, इन तीनों की शक्तियों का कारक है। ब्रह्मा अर्थात सृष्टिकर्ता, विष्णु अर्थात पालनकर्ता और शिव रुद्र अर्थात संहारक।
हम्म।
तो माता में जो है, माता के हाथ में त्रिशूल विराजित है। इसका अर्थ यह है सांकेतिक कि माता के हाथ में सृष्टिकर्ता की शक्ति है, वो जननी है। माता के हाथ में पालनकर्ता की शक्ति है और माता में विनाश करने की शक्ति है, बुरी शक्तियों का विनाश करने की, यानी त्रिदेव की शक्तियाँ माँ के अपने हाथों में है। ये इसका सांकेतिक अर्थ है।
जी, चलिए, तो ये आपने बहुत अच्छी बात बताई। अब जैसे हम खास उपायों की तो बात कर ही रहे हैं, आपने तो इतने उपाय बता दिए हैं, लेकिन थो, थोड़े से ऐसे उपाय जो इजी भी हों और अगर जो लोग ट्रैवल कर रहे हों या अपने वर्क प्लेस पे हों, या कुछ ऐसा मंत्र बता दीजिए कि बस अगर उस मंत्र की ही मंत्र का ही जाप करें तो माता का आशीर्वाद मिलता रहे।
जी, जो कहीं आज बाहर हैं या फिर महिलाएं जिन्हें कुछ परेशानी है, वो मानसिक जाप तो आज के दिन कर ही सकते हैं।
हम्म।
तो माता का एक बीज मंत्र है, श्री एम रीम क्लीम स्कंद माताए नमः। इस मंत्र का 108 बार जाप करें और जो लोग घर में हैं वो धृत यानी घी से जो है आज के दिन इस मंत्र के साथ हवन करें तो विशेष लाभ होगा। आप अपनी इस मंत्र के जाप के साथ आप अपनी मनोकामनाएं नित्य माँ को अर्पित करते जाएं तो आपकी मनोकामना अवश्य पूर्ण होगी।
जी। डॉक्टर कविता, एक और सवाल मेरा कि ये नौ दिन आखिर कितने ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं शारदीय नवरात्र के, और इसमें अगर भक्ति भाव के साथ पूजा अर्चना की जाए तो क्या लगता है आपको, क्योंकि आ, कर्मों की अगर हम बात कर रहे हैं तो कैसे हमारे इसमें कर्म कटते हैं, इसमें जो सिद्धि जो साधना की जाती है माता की, खासतौर पे जो स्त्रियां रहती हैं वो किस प्रकार से नौ दिनों तक आ, प्रार्थना करें और नौ दिनों तक बिल्कुल आ, माता को ये नौ दिन समर्पित करें।
जी, देखिए, साधना शब्द से ही उसका अर्थ स्पष्ट है। साधना यानी स्वयं को साधना।
हम्म।
सबसे पहले तो आप अगर साधना कर रहे हैं और आपकी आप चाहते हैं कि आपकी मनोकामना पूर्ण हो तो स्वयं को साधें, स्वयं के मन को साधें, स्वयं की बुद्धि को साधें, स्वयं के कर्मों को साधें। तत्पश्चात माँ के समक्ष बैठें तो निश्चित रूप से मनोकामना पूर्ण होगी, क्योंकि शक्तियाँ जो है वो प्राप्त होती है इन नौ दिनों में।
हम्म।
हमें शास्त्रों से भी पता है और हम स्वयं भी जानते हैं कि ईश्वर जो है कर्म करने के लिए बाध्य हो जाते हैं, वरदान देने के लिए बाध्य हो जाते हैं अगर आपकी एक निष्ठता हो और आपका समर्पण हो।
हम्म। हम्म।
हमने देखा शास्त्रों में कई उदाहरण पढ़ने को मिलते हैं कि राक्षसों ने घोर तपस्या की, तो कई बार प्रश्न उठता था कि राक्षस जो कि नकारात्मक शक्तियों से युक्त हैं, जो लोगों का जो है, जिन्होंने संसार में त्राहिमाम मचा रखी थी, उन्हें भी भगवान ने वरदान दिया, तो आखिर क्यों?
जी।
तो उसका कारण यही है कि उन्होंने जो तपस्या की, तो तपस्या जब कोई करता है तो ईश्वर बाध्य हो जाता है फल देने के लिए।
हम्म।
इसका एक छोटा सा उदाहरण देखिए कि जैसे कोई संगीत में किसी को रुचि है, मान लीजिए कि तबला वादक कोई बनना चाहता है और वो लगातार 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 करत करत अभ्यास के जड़मति होत सुजान, अगर वो लगातार प्रयास करता है, बिना रुके अथक परिश्रम करता है, तो फलस्वरूप वो अच्छा तबला वादक बनेगा ही बनेगा।
जी। हम्म।
ये वरदान है।
जी बिल्कुल, और ये कहते भी हैं।
तो अगर इन नौ दिनों में हम आराधना करते हैं किसी अभिष्ट की प्राप्ति की,
हम्म। जी, और बिल्कुल डॉक्टर कविता, हम कहते भी हैं कि प्रयास करते जा लेकिन कर्म की इच्छा मत कर, कर्म देने वाला अपने आप कर्म देगा, लेकिन अपनी मेहनत और अपना प्रयास करना मत छोड़। और इसी से ही जुड़े हम तप की भी अगर हम बात करें, तपस्या करते जाओ और ईश्वर ज़रूर आपको फल देगा।
अपने आप कर्म देगा।
आ, ये बताएं कि कुछ खास ध्यान आज के दिन अगर हम राशियों के हिसाब से करें, राशियों के हिसाब से किस व्यक्ति को आज कैसा ख्याल रखना चाहिए, क्या सावधानियां बरतनी चाहिए और किन के लिए आज का दिन खास रहने वाला है?
देखिए, आज के दिन जो है वो ख़ास तौर से स्त्रियों के लिए अगर हम कहें तो ममतामयी माँ का स्वरूप है और स्त्रियों को संतान का विशेष स्नेह प्राप्त हो, इसके लिए माता स्कंद माता की आराधना करें। जिन्हें संतान सुख में कमी है या संतान साथ में रहते हुए भी किसी कारण से उनसे बहुत ज़्यादा अटैच्ड नहीं है, तो आज के दिन स्कंद माता का जो है ध्यान करें, माँ से प्रार्थना करें कि उन्हें संतान का सुख प्राप्त हो।
हम्म।
जैसे ज्योतिष शास्त्र में भी कहा गया है कि संतान सुख संतान की उत्पत्ति से जुड़ा हुआ नहीं है केवल संतान सुख।
जी।
कभी-कभी अगर संतान सुख नहीं होता है तो संतान किसी के भाग्य से, पुरुष के भाग्य से भी जन्म ले लेती है, स्त्री के भाग्य से भी जन्म ले लेती है, लेकिन संतान का सुख नहीं है तो संतान आपके साथ रहते हुए भी आपको संतान से पूर्ण संतुष्टि प्राप्त नहीं होती है।
हम्म। बिल्कुल।
तो ऐसे में जो है वो माँ स्कंद माता से आप प्रार्थना करें तो आपकी मनोकामना अवश्य पूर्ण होगी, आप वात्सल्य से परिपूर्ण होंगी, आपका व्यक्तित्व करुणामय बनेगा और आपकी संतान के अंदर प्रेम के बीज अंकुरित होंगे।
जी चलिए डॉक्टर कविता, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और दर्शकों के साथ इतनी महत्वपूर्ण जानकारियां साझा करने के लिए।
नमस्कार।
जी, जय माता दी। तो माँ स्कंद माता की पूजा ज़रूर करें और जैसा कि डॉक्टर कविता हमें बता रही थी, जो कि एस्ट्रोलॉजिस्ट हैं, कि संतानहीनता और जिन्हें संतान का सुख नहीं है, अगर आज के दिन स्त्रियां विशेष तौर से माँ स्कंद माता की पूजा करती हैं तो उन्हें संतान प्राप्ति का सुख मिलता है। इसके साथ ही कुछ खास उपाय उन्होंने बताए हैं, उसका पालन ज़रूर करिएगा। और हम उम्मीद करते हैं और हमारी यही कामना है कि माता रानी आपके जीवन में सुख, समृद्धि और शांति लाए। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।